हुआ कि रिवाइब आप एक विडियो डालिये चाट ऑफ द वीग जिस पे तीन- शी तो क्सी रिकमेंटकर रहे हैं और इतना बढ़िया breakout उसके अंदर आने वाला है कि आपको 10% within a week मिल जाएंगे जैसी वो breakout आएगा वो वीडियो माने नीचे description और यहाँ पर i button पर डाल रखिये जाके जरूर देखेगा और हमारे चैनल पर भी जाके आप देख सकते हैं उसपे advanced technical analysis कैसे professionals analyze करते है stocks को कैसे हम लोग select करते हैं पूरी चीज आपको within 30 minutes में explain करें और मैं आपको guarantee दे सकता हूँ कि आपको एक-एक point उसका समझ में आएगा अगर नहीं आएगा तो आप dislike करके हमें comment section में जरूर बता सकते हैं बट मैं आपको definitely गया रहा है वो video आपके लिए वर्त है तो जाके एक बड़ जरूर चेक करें रहा है सो अब बात करते हैं कल है Monday already 18,000 के level तक market आ चुकी है और 18,600 तक top तक जा चुकी है क्या कर रहा है क्योंकि अगर अभी मैं option data भी आपको दिखांगा अप्शन डाटा भी है टेकनिकल अनालेसिस पर शॉर्ट कम टाइम फ्रेम पर एक डबल बॉर्टम टाइप ऑप सेनारियो बना है जिस हम कहा सकते हैं कि वो breakdown भी हो सकता है according to open interest but according to technical analysis और जिस तरीके से lines के अच्छे result आया है चया दे gap आप देखने को भी मिल सकता है दिवाली special stocks जिसे आप next दिवाली तक hold कर सकते हैं और with minimum 30% का return वो stocks दे सकते हैं so let's get started so guys हम लोग पने trading terminal पे आ चुक है और सबसे पहला stock है STLT so मैंने already सारा structure draw कर आवा है मैं आप लोगों को सिफ target and stop loss at entry level बता दूँगा because अब इंडिय पाकिस्तान का map चल ला है तो मैंने चाहता है मैं वो उसको miss करूँ so हम लोग जल्दी cover करते हैं don't worry आप देख सकते हैं एक rising channel के अंदर ही particular stock काम कर रहा है STLT and यह stock मैंने telegram channel पे भी recommend कर रहा था आप लोगों को last Friday को अभी जो निकला है higher highs and higher lows continuously बना रहा था उसके बाद एक range के अंदर काम करने लग गया finally यह जो resistance line इसका breakout दिया breakout दिनके बाद यह red killer की line देख रहे है इस red killer की line पे आप देख सकते है multiple hurdles थे जैसे इस की उपर breakout दिया we go for a buy 300 rupees अभी भी चल रहा है मेरा जो ultimate target है सबसे पहला target है that is double top create हुआ है यह double top मेरा पहला target है जो की 315 rupees पे आ रहा है जो most probably कल्या पड़सो तक आ सकता है अब सुनिएगा यह मैंने already मेरी buying position है तो मैं आप लोगो ultimate target बता देता हूं है यहां पर आप देख रहे हैं एक double top create हो रखा है और आप देख रहे हैं bottom से यह continuously higher rise and higher loss formation बना रहा है तो मेरा ultimately target ही है वाट मैं 350 की आसपास कुछ quantities exit कर लूगा और मेरा stop loss होगा मेरा buying price होगा ठीक है तो यह मेरा पहला stock होगा अब बात करते हैं second stock की मेरा दूसरा stock है HDFC HDFC आप clearly देख सकते हैं कि यह मैंने यलो गलर का zone creating कर आगा जो कि सबसे पहले resistance था 2000 डिवेंबर 2020 पे finally इसने December 2020 को यह breakout दिया और वो resistance अब support बन गया support बनने के बाद यह continuously उपर गया अब resistance एक level यह भी था जो कि higher top पे बना था which is just February 2021 को बना था वहां से बहुत शाफ फॉल हम लोगों को देखने को मिली थी almost 500 रुपे की गिरावाट आई थी बट अब recover कर और last Friday को इसने आप देख रहे हैं दूसरी चीज एक आप देख रहे हैं यह एक कप है यह राउंडिंग बॉटम बन रहा है और यह इसका हैंडल है बुलिश कप ब्रेक आउट देखने को मिला है सु 30 मिनिट के टाइम फ्रेम पेग बार चलते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इक शाप इंपल्स मुव देखने को मिली इंपल्स को सब्सक्राइब कर रहा है यह जैसे रेंज के अंदर काम कर रहा है यानि की एक फ्लाग एंड पॉल पाटन यह बना है अब अगर इसका ब जो कि प्रिवेस हाई है और जैसे वो ब्रेक आउट देगा तो मेरे साब से 2980 की भी टारगेट समय देखने को मिल सकते हैं कैसे देखने को मिल सकते हैं अब देख सकते हैं आप पर एक ड्रॉ कर रहा हूं मेरे टूल जो भी हम लोग फ्लागेट पूल के लिए यूस करते हैं अगर आपको इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो मुझे जरूर बताएगा आपको बता दूगा तो यह देख स सकते हैं अब बात करते हैं यह जितने भी स्टॉक्स है मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर बता दूगा इंट्री और टार्गेट और स्टॉपलोस पर्फेक्ट तरीके से तो वहां पर जॉइन कर लेना इसके लावा मैंने दो स्टॉक्स तीन स्टॉक्स की वीडि इसके लिए पर बाता है इसका बेचर और लॉंग टर्म ट्रेंड पर हमेशा पॉजिटिव रहा है तो अगर आप इसको करिंट लेवल पे भी तीन महीने के लिए बाय करते हैं तो आपको बढ़ियर रिटर्न दे सकता है सो आप देखेगा यह कॉंटिनिसली बेसिस को होना है अगर आप माइने ट्रेंट देखेंगे तो देखते हैं यह लोवर लोज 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 बनाता है बट जब इसके सपोर्ट पे होता है बहुत बढ़िया ब्रेकाउंट देता है सेव टाइप अफ सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली एक राइजिंग इंपल्स मूफ के बाद यह एक रेंज के अंदर रहा लोज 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 फाइनली अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बाद तो यह फ्लाग पूल पैटन भी है तो अगर इसका ब्रेकाउंट आ जाता है 4000 रुपीज का तो भाई यह और भी जादा उपर जा सकता है करेंट लेवल्स पर अगर डिप मिलती है तो अच्छा है अगर आप 6-7 मेने के लिए हुल्ड करना चाहते है बट अगर आप लोग 20-25 दिन के अंदर भी अच्छा रिटेन कमाना चाहते है तो मैं लेवल्स बता देंता हूं कहां पर हमें बाई करना है तो आप देख सकते है मैं इसे थोड़ा सा जूम करता हूं आप देखेगा एक स्टॉंग कैंडल बनी थी उसके बाद छोटी छोटी चोटी कैंडल बनती रही बट फाइनली एक रिट क्लर की कैंडल और स्टॉंग बनी थी तो यह सबसे बड़ा है तो हमें करना कि हम इस लेवल की उपर बाई करन इस लेवल का ब्रीक आउट आएगा विदिन अडे आपको कोई यह टार्गेट मिल जाएगा तो यह इंट्राडे के लिए और या फिर आप बीटी इस टी कर सकते हैं तो आप इसे बीटी इस टी भी कर के चलब सकते हों बड़ अगर आप लोग 3-4 महीने या 20-25 दिन के आपको इस टॉक दिखा सकता है अब बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो लाइक जरू करेगा जलती से इसको देखिए या फिर मैच खता होने के बाद देगेगा और मैच को दरूर तो लेट्स ओप कि इंडिया ही इस वेरी गूट सपोर्ट विकॉज आप देख सकते हैं यह गाप था इस गाप को इसने आपर फिल करा एक डबल बॉटम क्रिएट करा एक बात को याद रखीगा और ऑप्शन साइड और एक डाटा पर मार्केट वीक है बट इस साइड में लोगों को डबल बॉटम देखन कि अगा एकडि आप गए कन रिएगा और इस अगरी आफ़ों को अगर फीकार आएगार् अगर क्याप के लिए उन लोगों का लॉस मैं आपको बतातों किसे करण SPEC अच्छा आप देखे कल रिलाइंस का रिजल्ट आ चुका है, अच्छा आया तो most probably कले gap-up देखने को मिल सकता है, जैसी gap-up देखने को मिलेगा, जितने भी open interest का data जो भी आपको आपको दिखाने वाला हूँ, वहाँ पे जैसी gap-up होगा, within 1-2 minutes वो gap नीचे आना start हो जाए, मतल कर रहा है, इस बात को याद रखेगा, अगर gap-up खुलता है, तो उसी time buy बिल्कुल मत बनाना, because market उपर नहीं जाएगी gap-up पे, क्योंकि महाँ पर call writers active है और बहुत नीजी से आ जाएगे, इस बात को याद रखेगा, तो यहाँ पर gap-up खुलता है, वेशन से लिएट करना, तुरांत एक selling pressure आएगा, selling pressure का कोई भी reverse हम रिखता है, then only we can go for a back, अब जिल लोगों ने भी already अपनी double bottom देकर position बहुत लोगों ने बनाई होगी, 18,100, 18,050, 18,070 के असपास, बहुत लोगों ने position बनाई होगी, so करना गया, आपको stop loss बर बता देता हूँ, 15 minute के time frame पे, अगर 18,020 के नीचे, 15 minute की candle close करे, 18,020 के नीचे, अगर 15 minute की candle close करे, तब लोग आप अपनी position exit कर सकते हो, और आप तुरंत, अगर आपने call option buy कर रहा है, तो आप तुरंत call option को exit करके loss पे, put option ले सकते हो, with the target of 17,930 रुपीज का, जो within a day, और next as a btst, sorry, st btm में देखने को मिल सकता इस बात को याद रखेगा, बट अगर इस लेवल पर accumulate होता है और उपर जाता है, तो हम लोग अपना buy setup जिन रेट कर सकते हैं, ठीक है, बात करते हैं, बात करते हैं, तो बैंक निफ्टी के मैंने chart open कर लिया, और guys, अगर आपको हमारे telegram channel join नहीं करे हैं, तो आप लोग बह bag and pull pattern है, अगर इसका breakout आगया, 39,900 का breakout आगया, तो हमारा target होगा 1.618 का जो की 40,600 रुपीज का level है, और exactly वो level को इसने test कर और वहां से गिरावट आई है, तो बिलकुल exactly जो मैंने आपको बताया था, वो fulfill हुआ, ये pattern मेरा बहुत ही बढ़िया pattern है, इसको मैं personally अलग तरीके स होते है, जो की exactly perfect होता है, तो अगर comment section में सबसे जादा हाता है, कि sir इसके लिए एक separate video बना, तो within two days आपको dedicated video अपने secrets के साथ बता हुआ, तो आप देख सकता है, आप लोगों को 39,630 पर suggest कर रहा था, अब अगर हमारा Thursday का telegram open करेंगे, तो आपको देखेने को मिल जाएगा, तो आपर हम लोगों ने buy कर रहा था, because resistance का breakout हुआ था, multiple hurdles थे, तो इस level पर हमने buy कर रहा था, और हमारे बहुत बढ़ी 1000 point की rally capture करी, जिन लोगों ने करी अच्छी बात है, जिनों ने नहीं करी, कोई बात नहीं, opportunity फिर मिलने वाली है, आप देखेगा, दुबारा एक impulse जो support है, सबसे बढ़िया support है, वो support कौन सा है, support है 40,000 psychological level की बात करूँ, तो 40,000 support है, but मैं उसे 100 point नीचे मानके चलूँगा, 39,900 का, because वो support है, तो अगर आप लोगे आपने stop loss maintain करके रहा, 40,000 पर वो तो hit हो सकता है, तो 100 point नीचे मेरा support है, otherwise अब देखेंगे resistance का है, 40,500 का, त current price है, 40,300 का, तो यानि कि 300 point नीचे मेरा support है, 300 point उपर मेरा resistance है, कल शुरवात पर अगर gap अप खुले और वो 40,600 की उपर खुल जाए, तो clearly buy है, clearly buy करना start कर देना, तो bank lifting को, अगर 40,600 की उपर खुले, या 40,580 की उपर खुले, otherwise बिलकुल buy नी करना, 40,500, 450 खुलता है, तो आ आपको नीचे lower levels, थोड़े बहुत देखने को मिल जाए, 1200 point आप capture है, हमसे कर सकते है, अगर आपको 40,000 या नीचे मिलता है, तो आपको sell भी नहीं करना, आपको सिफ gap up पे sell करना है, अगर अगर 40,600 की उपर नहीं खुलता, तभी आपको sell करना है, गयाप पे, otherwise आपको कोई इसको और आपको 41,000 easily देखने को मिल जाएगा, तो इसको और अच्छे से बताने के लिए एक बार को open interest के data पे आपको दिखाने है, तो आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने 50 का open interest open करा हुआ है, and सबसे पहले call और put change दिखेंगे, तो call है 25 million, और put change है 10 million, तो यानि कि एक vast difference है, म majority लोगों ने call को short करके रखागा है, जिसकी वज़य से upside जो range है को बहुत ही जादा limited है, जो मैंने already आपको बताई है, तो अगर आप यहाँ देखेंगे, highest call writing है 18,300, 18,200 रूपीज पे, और highest put writing है 18,000 रूपीज पे, तो मेरे साब से 18,000 के नीचे, अगर 15,000 के candle 18,000 के नीचे तो 100 point खुलेगा, 100 point खुलेगा तो 18,000 या 200 point भी खुल जा मैं कहा रहा हूँ, तो 18,200 और 300 के बीच महीं तो खुलेगा ना, तो अगर वहाँ खुलेगा तो जिल लोगों ने भी यहाँ पर call writing करी है 18,500, 600, 400 पे, वो सब लोग अपनी position को आगी के तरफ shift कर लेंगी, और उसक की gap up आया होगा, तो वहाँ पर volume भी अपनी position को exit करना start करेंगे, इस बात को भी याद रखीगा, तो market एक volatile और imbalance दोगी, तो वहाँ पर आपको trade नहीं करना starting पे, इस बात को nifty के लिए याद रखीगा definitely, अगर आप लोग loss भुक नहीं करना चाहते है, तो bank nifty stable है, call change और put change द अगर 40,000 पे एक support है, heavy put writing है, तो वह support हुआ, 40,500 एक resistance है, क्योंकि यह heavy call writing है, मैंने आपको क्या बोला, buy कप कर रहा है, 40,600 पे, 40,600 ही क्यों बोला, क्योंकि जिल लोगने भी आपर heavy put call writing करेंगे, 40,500 पर 40,400 पे, जैसे ही इसके उपर 100 point का gap आप देखने को मिलेगा न, तो य जिते भी trader है, जिनने 40,300,400,500 पे call को short करकर रहा, उन्हें heavy losses देखने को मिलेगे, और heavy losses के चकर पे बोलोग अपनी call writing को unwinding करेंगे, और उसके वज़े से short covering के चकर पे bank nifty उपर जा सकता है, ठीक है, इस बात को याद रखेगा, उसके वज़े से market उपर जा सकती है, तो हमें short कर रहा है, 40,000, 40,500 के range के अंदर हमें कोई काम करके नहीं चलना, अब आप mind में आ रहा हुए sir, अभी 40,300 है, तो हम लोगी एक range बना सकते है, जिसमे 40,300 का call or put short कर दो, और 39,000 का put buy कर लो, और 40,600 का call buy कर लो, तो वो भी बिलकुल मत करना, because implied volatility बहुत जादा कम है, अगर implied volatility क प्रीमियम के जो prices है, वो बहुत जादा कम है, तो option sell करके आपको कोई फायदा मिलने नहीं वाला, option buy करके ही profit आपको मिलेगा, इस बात को याद रहे कि option selling मत करना, एक दो दिन option buy करना, एक बार FIA data चेक कर लो, so FIA data पे आपने बहुत जादा वी किया, call देखेंगे तो 77,000 quantity call buy करी है, उसके मुकाबले अगर आप देखेंगे, तो put 2.58 lakh quantities buy करी भी है, यानि एक वास्त difference है, 5 times जादा उन्लोगोंने, 4 times जादा उन्लोगोंने call के अंदर buy, put के अंदर buy position मनाई विया, तो यानि या उपन options के थुरू, वो लोग week है, इसके लाब अगर आप लोग इंडे activity 20th, 22nd of October की देखेंगे, तो उन्लोगोंने call exit करी विया, उसके अलावा उन्लोगोंने put के अंदर buy मनाई विया, तो यहां पर भी week है, प्लस उन्लोगोंने index future भी short करा वा है, तो मेरे असाब से FIA इसके अंदर भी week है, marketing के अंदर, तो इस बात को याद रखेगा, जिल और bank nifty में short बिल्कुल भी नी करना, अगर gap up खुलता है 40,500, 500 के उपर अगर gap up खुले, या 530 के उपर gap up खुले, तो short मत करना, अगर 40,400, 450 के असपस gap up करना, clearly short करता है, 70 to 100 points, easily, शुरवात के 5 minute के अंदर आपको दे सकता है, पर आपको तब exit कर लेना है, आपको heavy short positions बिल्क I hope आपको वीडियो पसंद आ, योगी तो वीडियो पसंद आ, या like करिये, share करिये, subscribe करिये, जब अगर आप लोगो ने end कर लिया, तो जाएगे इंडिया का और पाकिस्तान का match देगे and support it, thank you guys, bye